Hello everyone, welcome back to my channel. आज आपके लिए लेकर आई हूँ स्टीम मोदक की रेसिपी। चलिए स्टार्ट करते हैं। हम ले रहे हैं यहाँ पे एक कप से थोड़ा कम नारियल का बुरादा, वन फोर्थ कप गुड़, और इन दोनों को अच्छे से हमें पका लेना है। तब तक पकाएंगे जब तक कि गुड़ इसमें अच्छे से पिघल ना जाए। और ध्यान रखना है गाइस, यहाँ पे आपको ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि गुड़ को ओवर कुक करने से आप जानते हैं कि ये बहुत टाइट हो जाता है और फिर ये पापड़ी जैसा बन जाएगा। पर हमें इसके लिए चाहिए सॉफ्ट मिक्सचर। तो हम जैसे ही गुड़ पिघल जाएगा और अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो हम गैस बंद कर देंगे, इसे साइड में रख देते हैं। फिर सेम पैन ले रही हूँ, फिर मैं डाल रही हूँ इसमें आधा कप चावल का आटा और इसको हम दो से तीन मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें जलाना बिल्कुल भी नहीं है, जस्ट हमें दो से तीन मिनट के लिए इसे रोस्ट करना है बिना घी का। फिर हम सेम पैन में लेंगे एक कप पानी और इसको हम उबलने के लिए रख देंगे। थोड़ा सा घी डाल देंगे इसमें और जैसे ही पानी में उबाल आ जाए तो हम इसमें ड्राई रोस्ट किया हुआ चावल का आटा डाल देंगे। कंटिन्यू स्टर करते रहेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना पड़े। और ये देखिए एकदम डो जैसा बनके तैयार हो गया है। तो ऐसे जब ये डो जैसा बनके तैयार हो जाए तो दस से पंद्रह मिनट के लिए गैस बंद करके इसे ढककर रख देंगे। फिर हम इसे ठंडा हो गया है मिक्सचर और इसको अच्छे से हम इसे स्मूथ कर लेंगे। जैसे स्मूथ हो जाए तो फिर हम इसे अच्छे से हाथों की तरफ से, हाथों की सहायता से या फिर स्पैचुला की मदद से इसे स्मूथ कर लेना है। बनाने से पहले स्मूथ ज़रूर करें, अदरवाइज़ ये बनेंगे नहीं मोदक, तो स्मूथ ज़रूर करें। जैसे ही आटा स्मूथ हो जाए, अच्छे से गुथ जाए, और फिर हम लेंगे मोदक मेकर। मोदक मेकर में थोड़ा सा हम घी लगाएंगे, थोड़ा सा मिक्सचर लेके हमें इसके अंदर डालना है और फिर चारों तरफ अच्छे से फैला लेना है। जैसे ही चारों तरफ अच्छे से फैल जाए और एकदम बीच में ना होल जैसा बना लेना। आप देख रहे हैं मैंने उंगली की सहायता से चारों तरफ अच्छे से फैला दिया है और बीच में एकदम होल बन गया है। और इस होल में हम डालेंगे जो गुड़ का मिक्सचर बनाया है वो इसमें डाल के और फिर थोड़ा सा ऊपर से मिक्सचर लगा के हम इसे बंद कर देंगे। और ये देखिए बहुत प्यारा सा मिक्सचर यहाँ पे, मोदक बन के यहाँ पे रेडी हो गया है। इतना इजी है इसे बनाना और इस तरह से हम सारे मोदक बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए बहुत प्यारे, बहुत सुंदर से लग रहे हैं सारे मोदक। और अब चलिए हम इनको स्टीम कर ले रहे हैं। स्टीम करने के लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पे दो ग्लास पानी। स्टीम मेकर है ये, अगर आपके पास स्टीम ना हो तो आप कोई कढ़ाई ले सकते हैं। फिर स्टीम को, पानी को उबाल आने, आने के बाद इसमें हम मोदक रख देंगे ऊपर की छलनी वाले में और फिर हम इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे। गाइज़ अगर आप ये स्टीम मेकर नहीं है तो एक कढ़ाई लें, उसमें पानी डालें, उसके ऊपर कोई छोटा सा बर्तन रख दें और प्लेट में रख के स्टीम कर लें। और फिर ये देखिए ये अच्छे से स्टीम हो चुके हैं, बहुत बढ़िया से मोदक यहाँ पे बन के रेडी हो गए हैं। और ये देखिए कट करके आप देख पा रहे होंगे ना, बहुत डिलीशियस है, बहुत माउथ वाटरिंग है। सो आप ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। Happy गणेश चतुर्थी to all of you. Bye.